एशियाई देशों और यूरोप के लिए कच्चे तेल के भाव में कटौती की गई है सऊदी अरब की तरफ से। एशियाई देशों को फरवरी में डिलीवर होने वाले तेल के भाव में प्रति बैरल एक दशमलव चार पाँच डॉलर की कटौती की गई है। हाल के दिनों में अंतर्राष्ट्रीय बाजार में कच्चे तेल की कीमतों में आई गिरावट इसकी वजह है और इस गिरावट की वजह से संभावना ये थी कि सऊदी अरब कच्चे तेल के भाव में कटौती करेगा। सर, कितनी कटौती की गई और इसके मायने अब तेल बाजार के लिए क्या हैं?
सऊदी ने जो हम चार्ट देख पा रहे हैं उस हिसाब से जिसका फ्लैगशिप क्रूड ग्रेड है, अरब लाइट जिसको बोलते हैं, हैं उसने एशिया के लिए फरवरी में एक दशमलव पैंतालीस डॉलर पर बैरल की कटौती की है, जो एक एक दशमलव अस्सी डॉलर पर बैरल का का रेट है दुबई बेंचमार्क का उसके आसपास। और इससे पहले ही एशिया के लिए कच्चे तेल की कीमत सऊदी अरब अरामको की तरफ से दस दस महीने के न्यूनतम स्तर पर है, क्योंकि इससे पीछे पहले भी सऊदी अरब एक बार बाजार में कच्चे तेल की कीमतों में कटौती कर चुका है। कोशिश ये है कि घटती मांग के बीच, क्योंकि 2023 को लेकर अब लगभग इस बात की संभावनाएं दिखाई देने लगी हैं कि दुनिया की अलग अलग अर्थव्यवस्थाएं अलग अलग तरीके से मंदी में जाएंगी, मांग में कमी होगी, तो सऊदी अरब के देश अपने अपने सऊदी अरब और ओपेक देश, खासतौर से सऊदी अरब, कीमतों में में कटौती करके बाजार में बड़ा हिस्सा पाने की कोशिश कर रहे हैं। ये कोशिश इसलिए भी महत्वपूर्ण है क्योंकि भारत और चीन जैसे प्रमुख बाजारों को सऊदी के तेल से भी सस्ता तेल रूस से मिल रहा है, जो कि ब्रेंट क्रूड के, ले, के लेवल से भी नीचे है। इसलिए सऊदी इस, इस प्रतिस्पर्धा को आगे बढ़ाने की कोशिश कर रहे हैं। कितना कितनी मांग दिखाई देगी और कितना सेल्स दिखाई देंगे देंगे इसके बारे में बाद में हमारे पास सूचना आएगी। लेकिन कच्चे तेल की कीमतों में आ, इसका इसका दबाव इस पर देखा जा रहा है। उन्यासी अस्सी के आसपास कच्चे तेल की कीमतें दिखाई दे रही हैं। तेल बाजार में एक और दिलचस्प घटनाक्रम यह है कि तेल बाजार में बहुत सारे निवेशक अब इस बात का इंतजार कर रहे हैं कि ओपेक देश अपने उत्पादन को लेकर आगे क्या फैसला लेते हैं। क्या वो अपने उत्पादन में कटौती का एक और दौर लेकर आएंगे, क्योंकि अब कच्चे तेल की मांग में गिरावट होने की संभावना है, या वो कच्चे तेल की कीमतों को पचहत्तर डॉलर से नीचे जाने देंगे। अगर पचहत्तर डॉलर से नीचे जाने देते हैं तो इससे कई ओपेक देशों को नुकसान भी हो सकता है।